दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं rcn news today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। पहले अपडेट पुलिस भर्ती को लेकर है। क्या 2021 में पुलिस भर्ती का विज्ञापन जारी होगा या नहीं होगा? सभी के जहन में एक सवाल है, क्योंकि आज के समाचार पत्रों में पच्चीस हज़ार पुलिस भर्ती के विज्ञापन के संबंध में जानकारी दी गई थी कि प्रस्ताव उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को भेज दिया गया है। जैसा कि मेरे द्वारा आज आपसे बताया गया था कि दोपहर के बाद मैं आपको जानकारी दूंगा, जो भी सही जानकारी होगा उसी से अपडेट कराऊंगा। आज मैं आपको बता दूंगा कि 2021 में नई पुलिस भर्ती का विज्ञापन जारी होगा या नहीं होगा, या 2022 में कब तक होगा, क्या 2022 विधानसभा चुनाव के पहले पुलिस भर्ती का विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। आपको मालूम होगा कई कोचिंग संस्थान के माध्यम से बताया जा रहा है कि अक्टूबर में भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाएगा। तो मैं आपसे बताना चाहता हूं कि कोचिंग संस्थान वाले कभी भी कट ऑफ अधिक नहीं बताते हैं कि कोई भर्ती आ जाए और उसमें कट ऑफ सत्तर जाने वाला है तो उसको केवल पचास ही बताएंगे। अगर कोई भी भर्ती परीक्षा का आयोजन दिसंबर में होने वाला है तो उसे नवंबर बता देंगे। इसलिए बताते हैं कि उनका कोर्स जल्द से जल्द बिक जाए। अगर कट ऑफ को बताएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स बिकेगा। इसके कारण कभी भी कोचिंग संस्थान के द्वारा बताए गए कट ऑफ पर विश्वास नहीं करना चाहिए। एक दो प्रतिशत को छोड़ दूं, बाकी कट ऑफ सही नहीं बताते हैं, जहां तक मुझे जानकारी है। आप जो है पिछला कट ऑफ उनका देख लीजिए, आप अनुभव कर लेंगे कि वास्तव में मेरे द्वारा जो कहा जा रहा है वह पूर्णतः सत्य है। पच्चीस हज़ार पुलिस भर्ती के संबंध में कई कोचिंग संस्थान के माध्यम से बताया जा रहा है कि अक्टूबर में भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। देखिए, अगर कोर्स बेचना है तो ईमानदारी से बेचिए, सच्चाई के साथ बेचिए। मैंने कहा था आपसे कि आज मैं जानकारी कलेक्ट करने के बाद आपको बताऊंगा। देखिए, प्रस्ताव वास्तव में पच्चीस हज़ार पुलिस भर्ती का भेजा गया है और उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड में पहुंच चुका है। यह पूर्ण सत्य है कि पच्चीस हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, लेकिन एक महत्वपूर्ण बात कही गई है कि अगर जनवरी माह में आदर्श आचार संहिता लागू नहीं होती है तो, यानी कि जनवरी 2022 में अगर आदर्श आचार संहिता लागू नहीं होती है तो भर्ती का विज्ञापन चुनाव के पहले जारी कर दिया जाएगा। अगर आदर्श आचार संहिता जनवरी 2022 में लागू हो जाती है तो भर्ती का विज्ञापन 2022 चुनाव के बाद जारी किया जाएगा। अब चुनाव के बाद किसकी सरकार होगी इसके संबंध में कुछ कहा नहीं जा सकता। पच्चीस हज़ार पुलिस भर्ती का विज्ञापन कोई भी सरकार हो अगर आती है तो जारी करेगी। पदों की संख्या पचास हज़ार भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि पुलिस के पद खाली नहीं होते हैं, हर साल लोग रिटायर होते हैं और पुलिस के पद रिक्त हो जाते हैं। तो जो पच्चीस हज़ार पद है वह पैंतीस से चालीस हज़ार पचास हज़ार तक हो सकता है, तो आंकड़ा बढ़ सकता है पच्चीस हज़ार से। लेकिन अगर आदर्श आचार संहिता लागू नहीं होती है तो, यानी कि जनवरी 2022 में अगर आदर्श आचार संहिता लागू नहीं होती है तो विज्ञापन जनवरी माह में आपको देखने को मिलेगा, 15 जनवरी से लेकर 25 जनवरी के बीच में।
अगर आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है तो यह विज्ञापन 2022 विधानसभा चुनाव के बाद ही जारी किया जाएगा।
वैसे
चुनावी वर्ष है, अगर सरकार का आदेश हुआ तो भर्ती जल्द से जल्द आ सकती है, लेकिन सरकार आदेश नहीं देगी। अगर आदेश देना होता तो आज के समाचार पत्रों में जनवरी 2022 का जिक्र नहीं होता। वैसे समाचार पत्रों में जल्द से जल्द की बात की जाती है हमेशा। लेखपाल भर्ती का विज्ञापन लंबे समय से समाचार पत्र में आ रहा है, अभी तक पटल पर दिखाई नहीं दिया। दरोगा भर्ती परीक्षा किस महीने आयोजित की जा रही थी, अभी तक हो नहीं पाई। तो आप सोच सकते हैं कि समाचार पत्र की बात कितना सही होती है। वैसे अगर आदर्श आचार संहिता लागू नहीं हुआ जनवरी 2022 में, तो आप मानकर चलिए कि 15 से लेकर 25 के बीच पुलिस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अगर लागू हो गया तो चुनाव के बाद पुलिस भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। सच्चाई मैं आपको बता रहा हूँ। अब किसी को कोर्स बेचना है, किसी को कम कट ऑफ लगाकर लेखपाल भर्ती का कोर्स बेचना है तो भाई वह सब कर सकते हैं, उनको कोई रोक छेक नहीं है। जिसको लेना हो, जिसको विश्वास करना हो विश्वास करे, सामने आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। एक भाई साहब ने आज कमेंट किया, कहा कि सर आप बोल रहे थे कि पुलिस भर्ती का विज्ञापन नहीं आएगा और पुलिस भर्ती का विज्ञापन देखिए 2021 में आने वाला है। मैंने कहा भैया अभी भी मैं कह रहा हूं कि नहीं आएगा। कमेंट का स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूं, इसे देख लीजिए। है इस कमेंट में इन्होंने क्या लिखा है और मेरे द्वारा क्या जवाब दिया गया है। जो बोलता हूँ डंके की चोट पर सौ फीसदी ऑथेंटिक बोलता हूँ, कभी भी मैं किसी को गलत जानकारी नहीं देता हूँ। जब मुझसे कोई जानकारी गलत होती है तो उसको सिद्ध करता हूँ, आखिरकार जानकारी को गलत हुई। तो श्रीमान जी आपका विश्वास हमारा विश्वास है, हमारा विश्वास आपका विश्वास। आप हमारा विश्वास बनाए रखें, मैं आपका विश्वास बनाए रखूँगा। इसलिए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जब भी सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन और ऑल पर सेलेक्ट करना मत भूलें। दूसरी खबर UPSSSC PET OMR scanning को लेकर है। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, कई अभ्यर्थियों ने इस बात की जानकारी मांगी है कि ओएमआर सीट कब तक मिलेगी। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जब परिणाम तैयार कर लिया जाएगा, यानी कि पूरी स्कैनिंग प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि जब कापियों का मूल्यांकन होता है उसी समय स्कैनिंग होती है और पूरा डाटा फीड कर लिया जाता है और उसी डाटा के आधार पर एनआईसी के माध्यम से आपको ओएमआर सीट निकालने का मौका मिलता है, क्योंकि एनआईसी के अंतर्गत आयोग काम करता है। मैं आपसे बताना चाहता हूं कि ओएमआर सीट के संबंध में जो मुझे जानकारी मिली है कि 4 सितंबर से स्कैनिंग की प्रक्रिया शुरू होगी, 17 दिन चलेगी, 17 दिन चलेगी और अधिकतम 19 दिन, क्योंकि 17 से 19 दिन का टारगेट रखा गया है। उसके बाद जो है परिणाम जारी होगा, यानी कि 17 से 19 दिन आज से ऐड कर लीजिए कि 19 के बाद पेट का परिणाम जारी होगा। तो आप मानकर चलिए जो मेरे द्वारा आपसे बताया गया है, क्या बताया गया है, आप जो है कम्युनिटी पोस्ट पढ़ लीजिए और मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ कि 8 अक्टूबर तक बताया गया है और कब, 26 के बाद, 26 सितंबर के बाद और 8 अक्टूबर तक आपका परिणाम जारी कर दिया जाएगा। जब परिणाम जारी होगा उसके दूसरे दिन से आप ओएमआर की स्कैनिंग निकाल पाएंगे, जो मुझे जानकारी है। और कोई कैंडिडेट फेल नहीं होगा। मैं आपको बता दूं, कोई कैंडिडेट फेल नहीं होगा। जो तैंतीस फीसदी से ऊपर होगा वह फेल नहीं होगा। सबको परसेंटाइल के आधार पर सर्टिफिकेट मिलेगा। उसमें केवल आपका नंबर होगा और नॉर्मलाइजेशन का नंबर होगा और कोई भी जानकारी उसमें ऐड नहीं की जाएगी। ऐसा नहीं लिखा जाएगा कि क्वालिफाई नॉन क्वालिफाई। जब भर्ती आएगी किस तरह से आवेदन करना है इसके संबंध में मैं आपको जानकारी दे दूंगा। तो ओएमआर स्कैनिंग के संबंध में जानकारी मिली है जो अभी मेरे द्वारा आपको बताया गया है। और मैं आपको बता दूं परिणाम 26 के बाद और 8 अक्टूबर तक जारी किया जाएगा। सौ फीसदी ऑथेंटिक जानकारी दे रहा हूं, इसे नोट कर लेना, याद कर लेना तारीख, उससे पहले परिणाम जारी नहीं होगा। एक महत्वपूर्ण खबर है यूपी जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा 2021 को लेकर, यूपी टेट नोटिफिकेशन 2021 को लेकर। देखिए यूपी टेट 2020 है, नोटिफिकेशन 2021 में आ रहा है, इसलिए यूपी टेट नोटिफिकेशन 2021 लिखा हुआ है। और यूपी जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा 2021 भर्ती एवं परीक्षाओं के संबंध में इस चैनल के माध्यम से कल आपको जानकारी दी गई थी, परसों भी जानकारी दी गई थी और आपको बताया गया था कि प्रस्ताव भेजने से सब कुछ नहीं होता है, जब तक शासन निर्देशित नहीं करेगा तब तक जो है परीक्षा का आयोजन नहीं होगा। वैसे 19 दिसंबर की जो बात चल रही है, जब प्रस्ताव को एक बार अस्वीकार कर दिया गया तो क्या उसी डेट पर पुनः परीक्षा हो सकती है, या तो विरोध कराने वाला काम है। तो मुझे जो जानकारी मिली है कि यूपी टेट की परीक्षा दिसंबर के अंतिम में जाएगी, क्योंकि नवंबर के अंतिम में कराने की तैयारी थी, लेकिन संभावनाएं निन्यानवे प्रतिशत नहीं है, एक प्रतिशत छोड़ दीजिए, दिसंबर के अंतिम में सौ में सौ प्रतिशत परीक्षा का आयोजन होगा। और जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के संबंध में मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई कि 15 नवंबर के पहले परीक्षा कंडक्ट करा ली जाएगी। जो प्रस्ताव भेजा गया 17 अक्टूबर, 31 अक्टूबर, 17 और 31 अक्टूबर के बीच में एक तिथि पर मुहर लग सकती है। अभी मुहर शासन की तरफ से नहीं लगा है। कल भी मेरे द्वारा आपको बताया गया था, परसों भी मेरे द्वारा आपसे बताया गया था। और कुछ लोग आज पीएनपी पे गए थे, जैसा कि दावा कर रहे हैं, सचिव से मिले हैं। और जो मेरे द्वारा कल आपको बताया गया था उस वीडियो को देखिए, परसों जो मेरे द्वारा आपको बताया गया था उस वीडियो को देखिए, और आज जो पीएनपी के पे गए हैं उनकी बातों को सुनिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि मेरे द्वारा ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है या नहीं दी जाती है। तो आपकी परीक्षा कब होगी यूपी टेट की? दिसंबर के अंतिम में सौ फीसदी और नवंबर के अंतिम में एक फीसदी चांस है। जूनियर शिक्षक भर्ती की परीक्षा 15 नवंबर के पहले सौ फीसदी गारंटी के साथ कहता हूं कि परीक्षा कंडक्ट करा ली जाएगी। दो तारीख भेजी गई है, सत्रह एवं इकतीस, इन दो तिथियों में एक तिथि निर्धारित की जा सकती है। और नोटिफिकेशन यूपी टेट का कब आएगा, यह भी एक सवाल है। तो मेरे द्वारा कल ही आपको जानकारी दी गई है कि सितंबर के तीसरे सप्ताह, प्रबल संभावना सत्रह से पच्चीस, सत्रह से पच्चीस सितंबर के तीसरे सप्ताह। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें, इससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। वीडियो को आप सबसे पहले देख पाए। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।